Hello everyone, welcome back to my channel pink's innovation. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी शाम का समय है और मैं बनाने जा रही हूँ छोले। तो छोले की मैंने बहुत सारी रेसिपी शेयर की है, आप लोग प्लेलिस्ट में चेक करिएगा। उसमें मैंने पंजाबी छोले, चिक्कर छोले और भी बहुत सारे छोलों की रेसिपी शेयर की है। तो आज हम बना रहे हैं मसाले छोले। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, दो से तीन प्याज ले लिया है और इन सबको मैं पीस के ना एक मसाला रेडी करूँगी। और लहसुन डाल दिया है, अदरक डाल दिया है और ये सब ना आपके हिसाब से आप डाल सकते हो, कितना आपने छोले लिए है उस हिसाब से आप प्याज, अदरक, लहसुन ऐड करना, ठीक है। और मैंने एक ताज़ी हरी मिर्च, ग्रीन चिली, रेड चिली जो भी है वो मैंने ले लिया है। और आप ले लो ब्लैक पेपर, काली मिर्च आठ से दस पीसेस थे। और इसके बाद मैं ये दो इलायची ले लूँगी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इनका इन छोलों में, तो आप ज़रूर डालिएगा। और ये मैं लौंग ली हूँ, चार ठो लौंग, चार पाँच लौंग डाल सकते हैं आप। मैंने कहा ना, आप जितना क्वांटिटी आप बना रहे हो इन मसालों को उस हिसाब से कम और ज़्यादा आप कर सकते हो, ठीक है। और मेन इसका मसाला होता है ये पोस्ता दाना, खसखस भी कई जगहों पे इसे कहा जाता है, तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। इससे इन मसालों छोलों का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इसे आप ज़रूर डालिएगा अगर आपके पास है तो। तो इन सबको हम बारीक पीस लेंगे हल्का सा पानी डाल के, और एक बहुत अच्छा मसाला रेडी होगा हमारे मसाला छोलों के लिए, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इन सबको ग्राइंड कर लिया है, कितना अच्छा स्मूथ पेस्ट हमारा रेडी हो गया है। और अब हम अपने मसाले छोलों को बनाएंगे, ठीक है। तो आप मेरी रेसिपी चिक्कर छोले की भी ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी वो छोले लगते हैं। और एक छोले तो मैंने बहुत अच्छी रेसिपी शेयर की जो ऑयल फ्री छोले जिसमें बिल्कुल भी तेल नहीं लगता है, आप उन छोलों को भी ट्राई कर सकते हो। तो आप मेरी प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करिएगा। उधर देखा आपने, मैंने चार टमाटर भी ले लिए हैं, उनकी भी प्यूरी मैं बना लूँगी, ठीक है। तो सब्ज़ी तो मैं आप जानते ही हैं मस्टर्ड ऑयल में बनाती हूँ और ये बहुत हेल्दी भी होता है मस्टर्ड ऑयल। और ये देखिए मेरा ऑयल गर्म हो रहा है कुकर में। और मोस्टली ना मैं छोले को कुकर में ही बनाती हूँ, कुकर में ना बहुत अच्छे बनते हैं छोले। आप नहीं तो आप अलग अलग से बॉईल करके भी बना सकते हो, बट आज मैं इनको डायरेक्ट बना रही हूँ। और मैंने खड़े मसालों में सिर्फ ये डाला है, बस तेज़ पत्ता डाल दिया है और जीरा एज इट इज़ डालना ही है हमको। और हींग ज़रूर डालिएगा, हींग भी हम इसमें डाल देंगे, ठीक है। हल्का सा ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें हींग भी डाल देंगे। हींग आप पहले मत डालना, नहीं तो हींग जल जाता है, ठीक है। बस इन्हें थोड़ा सा चला लेंगे। चलाने के बाद जो हमने ये मसाले हमारे पीसे थे ना प्याज वाले, उसको हम डाल देंगे।
संभाल के डालिएगा, बहुत छिटकता है ये, ठीक है। तो ये बस हम डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से, कुछ भी हमको वेस्ट नहीं करना है, सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से निकाल निकाल लेंगे। ढक्कन में लगा था तो मैंने उसे भी निकाल लिया और जितना भी है सब आप इसमें डाल दीजिएगा और उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट हमें इस मसाले को अच्छी तरह से फ्राई करना है। मैंने आपसे पहले भी बताया था कि सब्ज़ी जब हम बनाते हैं ना तो उसका बेस्ट पार्ट, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट उस मसाले को फ्राई होने का ही होता है। अगर आपका मसाला अच्छा फ्राई होगा ना तो आपकी ग्रेवी और आपकी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप अच्छे से फ्राई नहीं करेंगे ना तो वो ग्रेवी में कच्चा कच्चा प्याज और लहसुन का फ्लेवर आता है जो अच्छा नहीं लगता है। तो इसीलिए थोड़े इंतज़ार के साथ हमें आराम से इस मसाले को फ्राई करना है ताकि हमारे जो मसाले छोले हैं वो बहुत टेस्टी बने, ठीक है। तो बस इसे मैं फ्राई करूँगी। उधर मैं टमाटर भी काट रही हूँ, सोच रही हूँ उसे भी पीस लूँ या फिर बारीक चॉप कर लूँगी, ठीक है। गैस मैंने एकदम कम पे अभी कर दिया है। और अगर आपको ना ये कुकिंग प्रोसेस फास्ट करनी है ना तो इसके लिए एक टिप भी है। अगर आप इसमें नमक डाल देते हो ना तो हमारा जो ये प्याज का मसाला है ना ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है, ठीक है। तो बस इसे हम चला देंगे। बीच बीच में मैंने इसे दो तीन बार चला दिया था। और ये देखिए मैं नमक डाल दे रही हूँ। नमक डालने से क्या होगा ना, इसकी कुकिंग प्रोसेस फटाफट से होगी और जलेगा भी नहीं और जल्दी काम हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये देखिए नमक डालने से हमारा जो मसाला है ना वो जल्दी से देखिए फ्राई हो गया। चारों तरफ से देखिए ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने, तो इसका मतलब मसाला हमारा अच्छे से अब फ्राई हो गया है। देखिए हमारा जो मसाला है ना अच्छी तरह से फ्राई हो गया है और इसने चारों तरफ से ऑयल भी छोड़ दिया है। अब हम इसे और चला देंगे थोड़ा सा। अगर ये अच्छे से हमारा फ्राई हो गया ना तो हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छे से रेडी हो जाती है। उसके बाद में जो नॉर्मल रूटीन के मसाले होते हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, ये बहुत तीखा नहीं होता है, और धनिया पाउडर, गरम मसाला थोड़ा सा, वो सब हम ऐड कर देंगे। इसे हम मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा चला देंगे ताकि ये भून जाए अच्छी तरह से। और ट्रस्ट में बहुत अच्छा ये मसाला छोले बनता है। इस मसाले के साथ आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और पोस्ता दाना जो होता है ना, खसखस जो होता है, वो आप ज़रूर ऐड करिएगा, वो बहुत ही अच्छा फ्लेवर इस सब्ज़ी में लेकर आता है, ठीक है।
बड़ा दूर से लगा उसको मार रही हो।
और इसके बाद इसके अलावा अगर आपको ऑयल फ्री छोले बनाना हो तो मैंने इसकी एक बहुत अच्छी रेसिपी शेयर की हुई है। आप ज़रूर चेक करिएगा प्लेलिस्ट में, आपको मिल जाएगी ऑयल फ्री छोले की रेसिपी, बहुत टेस्टी लगती है वो भी। ये देखिए मसाले के साथ भी ना ये अच्छे से फ्राई हो रहा है। आप इसे बीच में चलाते रहिएगा, नहीं तो क्या है ना मसाला हमारा जल जाएगा। आप बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा, नहीं तो मसाला हमारा जल जाएगा, ठीक है। और इसे देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गया, कलर भी हमारे मसालों का चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। ये प्यूरी तीन चार टमाटर का मैंने बनाया है, इसे हम ऐड कर देंगे।
चार बजे चार करके
और इसे भी भूनने में एक से दो मिनट आराम से लग जाता है।
किलोमीटर है तुरंत उनके पास कार अपनी कार से आ जाएँगी।
तो बीच बीच में मैंने इसे दो से तीन बार चला दिया था और अब आप देख सकते हैं अच्छी तरह से टमाटर भी हमारा फ्राई हो गया है और ऑयल हमारा ये भी अच्छी तरह से छोड़ दिया है और कलर भी बहुत अच्छा हमारे मसालों का आ गया है, ठीक है।
रास्ते में सब कुछ जाऊँगा।
जितना अच्छा है हम इसे फ्राई करेंगे, जितना टाइम हम देंगे मसाले को फ्राई होने में, उतनी अच्छी हमारी ग्रेवी है और हमारे छोले, मसाले छोले तैयार होंगे, ठीक है। और ये देखिए जब मसाले सब फ्राई हो जाएँगे ना अच्छी तरह से, तब हम इसमें ऐड करेंगे छोले मसाला। दो चम्मच छोले मसाला आराम से हम इसमें डाल सकते हैं और इसे भी हम मिक्स कर देंगे। इसे भी हमें फ्राई कर लेना है एक मिनट, आराम से ये फ्राई हो जाएगा। मसाला फ्राई करने में कोई जल्दबाजी ना करें, तभी हमारा टेस्ट बहुत अच्छा आता है, ठीक है। आपको कलर देख के ही मसाले का पता चल जाएगा कि हमारे मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए आप कितना अच्छा कलर लग रहा है और खुशबू भी इस समय ना बहुत अच्छी मसाले की आ रही है। मेरे घर में ना छोले सबको बहुत पसंद आते हैं और छोले, पनीर, ये सब की मैंने बहुत सारी रेसिपी शेयर की हुई है। आप इन दोनों की रेसिपी ज़रूर आप चेक करिएगा मेरी प्लेलिस्ट में। मैंने इनकी बहुत सारी वैरायटीज़ चेक की है।
लगा देंगे को तुम्हारा राखी लगा दी तुम्हारे
और हम लोग हैं वेजिटेरियन, तो हम लोग के लिए तो पनीर हो गया, छोले हो गया, राजमा हो गया, यही सब हम लोग के लिए स्पेशल है। हम लोग ये सब चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, तो इसलिए मैंने पनीर की, छोले की बहुत सारी वैरायटीज़ मैंने शेयर की हुई है। तो अगर आप लोग भी पनीर और छोले बनाएंगे ना तो मेरी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिएगा, मैंने बहुत सारा बनाया हुआ है रेसिपीज़।
ये देखिए कितना अच्छा कलर हमारे मसाले छोलों का आया है, बहुत ही यम्मी लग रहा है। और अब हम इसमें जितना हमें ग्रेवी चाहिए उतना हम इसमें पानी डाल देंगे। और पानी डालने के बाद हम इसमें दो चार नहीं चार पाँच सीटी तो आराम से लग जाएगी। यस, चार पाँच सीटी लग जाएगी। पाँच दस मिनट लग जाते हैं इसको अच्छी तरह से कुक होने में, क्योंकि कच्चे हैं ना छोले तो टाइम लग जाता है इसको बनने में। बस अब हम कुकर की लिड लगा के इसे दस मिनट के लिए मीडियम हीट पे छोड़ देंगे और फिर जब रेडी हो जाएगा तब मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमारे यम्मी से मसाले छोले रेडी हो गए हैं। कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही सॉफ्ट हमारे छोले बने हैं। उसके बाद आप इसमें धनिया डाल दीजिए। आपको पता है कि धनिया is my all time favourite. धनिया के बिना मेरी कोई भी सब्ज़ी मुझे फिनिश नहीं लगती है। तो मैंने इसमें धनिया डाल दिया है और ये देखिए कितना अच्छा कलर हमारी मसाले छोलों का आया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और इसके साथ बच्चों ने सबने कहा कि पूड़ी बना दो। ये देखिए हमारे मसाले छोले रेडी हो गए, साथ में गर्मा गर्म पूड़ियाँ। और ये मैंने बनाया है tandoori pyaz. Tandoori pyaz की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, आप ज़रूर चेक करिएगा। बहुत ही अच्छी लगती है ये tandoori pyaz पनीर से या फिर छोले रेसिपीज़ के साथ बहुत अच्छी लगती है ये tandoori pyaz.
या
ठीक है, तो बस अब हमारा ये डिनर रेडी हो गया है। तो अब हम अपना डिनर करेंगे और बहुत ही टेस्टी बना था। आप इन रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा लगा। ठीक है, तो आइए अब मैं खाना दे देती हूँ इन लोगों को। मैं बार-बार आपको कह रही हूँ, आप मेरी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिएगा। मैंने छोलों की बहुत डिफरेंट रेसिपीज शेयर की हुई है, तो आपको बहुत पसंद आएगी। आप नॉर्मल छोले तो बहुत बनाए होंगे आपने, उन रेसिपीज़ को भी आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखना, आपको बहुत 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 पसंद आएगा। तो खाना पीना हम लोग का हो गया है।
और है।
इसके बाद ये चीकू का काम चल रहा है। खाना खा लिया हम लोगों ने और यहाँ चीकू की बदमाशी चल रही है। ये देखिए बदमाशी कर रही हैं, ये खेल कूद रही हैं ये। तो अब हम इस ब्लॉग का एंड करते हैं। मिलेंगे फिर कल आपके साथ नए ब्लॉग के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरा ब्लॉग थोड़ा सा भी किसी पॉइंट पे अच्छा लगता है तो please like, share, comments and subscribe. अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो please subscribe my channel and thanks for watching my videos. Bye, good night, take care.